हेलो स्टूडेंट्स, तो हम शुरुआत कर चुके हैं आपके पास Increasing और Decreasing Functions के बारे में। हाँ, तो मैंने लास्ट वीडियो में आपको Increasing और Decreasing फंक्शन का इंट्रोडक्शन दिया, एक तो जनरल डेफिनेशन बताई और साथ में अवकलज पर आधारित कैसे हम पता लगाएंगे कि फंक्शन किसी दिए हुए अंतराल में Increasing है या Decreasing। ठीक, तो उसी का यूज़ करते हुए आज हम आपके पास कुछ एग्जांपल्स करने वाले हैं ताकि जो हमने टॉपिक पढ़ा है वो ज़्यादा से ज़्यादा हमको समझ में आ सके। ठीक, तो देखिए आपके पास क्वेश्चन आपके पास है, हमें क्वेश्चन में आपके पास ऐसे आपके पास किस प्रकार के आएंगे, मैं आपको जनरल आइडिया दे रहा हूँ आपके पास कि एक तो कहीं पर डायरेक्ट अंतराल दे दिया जाएगा और दिया हुआ जो फंक्शन है उसको हमको उसमें चेक करना है कि वो वर्धमान है, निरंतर वर्धमान है या ह्रासमान है, निरंतर ह्रासमान, वो हम चेक करेंगे। ठीक, दूसरा आपके पास होता है कि क्वेश्चन के दौरान आपको कहा जाएगा कि वो अंतराल ज्ञात करना है जहाँ वो वर्धमान हुआ ह्रासमान हो, तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपके पास आएंगे। ठीक है, तो देखो एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ एक एक करके, तो कुछ एग्जाम्पल्स मैं बता रहा हूँ, कुछ फिर हम एक्सरसाइज क्वेश्चन करने वाले आपके पास। ठीक, तो पहला एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, देखो क्या है। तो क्वेश्चन इस प्रकार से देखिए, एक फंक्शन आपके पास दिया हुआ f x equal to sine x, आपको दर्शाना है कि ये फंक्शन अंतराल zero to pi by two, ये ओपन इंटरवल आपके पास है, इसमें क्या है, स्ट्रिक्टली Increasing, मतलब निरंतर वर्धमान, और इस अंतराल दूसरे अंतराल pi by two to pi के लिए क्या है बस निरंतर ह्रासमान। ध्यान देना फंक्शन ये है, और ये दोनों के दोनों किस प्रकार के इंटरवल हैं, ये ओपन इंटरवल आपके पास है। ठीक है, तो ओपन इंटरवल में हमेशा आपके पास क्या होगा, निरंतर वर्धमान और निरंतर ह्रासमान ही होगा। अगर ये क्लोज इंटरवल होते हैं तो हम कहते हैं उसमें आपके पास वो निरंतर वर्धमान वो निरंतर ह्रासमान के स्थान पर क्वेश्चन होता है केवल कि Increasing और Decreasing दर्शाए। ठीक, तो सॉल्यूशन देखिए किस प्रकार से है। सबसे पहले क्योंकि हम अवकलज का अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं तो देखो आपके पास क्या होगा। सबसे पहले अपने पास जो दिया हुआ फंक्शन है वो है f x equal to sine x, ये हमारे पास दे दिया गया है। अब मालूम है कि क्योंकि फंक्शन साइन एक्स है तो इसके लिए एक्स का मान क्या होता है, आर में से कुछ भी लिया जा सकता है, पर यहाँ पर आपको इन दोनों अंतरालों में चेक करना। ठीक है, तो सबसे पहले मैं इसका अवकलज निकालूंगा, तो सबसे पहले हम निकालेंगे एफ डैश एक्स, चाहे तो आप इसको वाई भी लिख सकते हो और इस ये इक्वल टू क्या हो जाएगा, d y by d x भी लिखा जाता है। ये इक्वल टू कितना हो जाएगा, साइन एक्स का अवकलन मुझे मालूम है क्या होता है, कॉस एक्स। तो ये केवल मैंने अवकलज कर दिया आपके पास। अब मुझे चेक करना है कि पहला आपके पास देखो इन इंटरवल ये आपके पास देखो if x belongs to zero to pi by two, अगर एक्स का मान जीरो से पाई बाई टू के लिए, पहले वाला भाग बता रहा हूँ इसलिए अंतराल ये है आपका zero to pi by two, तो हमें मुझे मालूम है कि अगर x belongs to zero to pi by two तो इसका सीधा अर्थ है कि जो कॉस एक्स है उसको हमेशा क्या होगा, positive for every x belongs to zero to pi by two. मुझे मालूम है कि प्रथम चतुर्थांश में कॉस एक्स का मान क्या होता है, पॉजिटिव होता है, यानी मुझे क्या प्राप्त हो गया, एफ डैश एक्स, या सिंपली आप कह सकते हो d y by d x क्या पॉजिटिव हुआ है, धनात्मक ज्ञात हुआ है, यानी मुझे अवकलज का मान क्या प्राप्त हो रहा है इस अंतराल में for every x belongs to zero to pi by two. अब मुझे पता चला है कि इस अंतराल में ओपन इंटरवल में एफ डैश एक्स यानी अवकलज क्या प्राप्त हुआ है, धनात्मक, इसका अर्थ हो गया so F x is strictly increasing. आपको मालूम है किसी अंतराल में अगर ओपन इंटरवल में आपके पास अगर अवकलज पॉजिटिव प्राप्त होता है तो हम कहते हैं कि एफ एक्स क्या कहलाएगा, निरंतर वर्धमान। ठीक, इसी प्रकार जो दूसरा केस है, दूसरे केस में आपके पास है स्ट्रिक्टली Decreasing. देखो एक बार, if x belongs to pi by two to pi, अगर इसमें आपके पास है तो इसके लिए आपको मालूम है कि कॉस एक्स का मान क्या होता है, हमेशा ऋणात्मक, प्रत्येक x belongs to pi by two to pi. आप इन दोनों के बीच का कोई भी कोण लीजिए, उसमें कॉस एक्स का मान हमेशा क्या आएगा, जीरो से का मतलब नेगेटिव, यानी मुझे क्या प्राप्त हो रहा है, एफ डैश एक्स या d y by d x ऋणात्मक प्राप्त हो रहा है प्रत्येक x belongs to pi by two to pi. तो यानी मुझे जो दूसरा जो भाग इसका था पाई बाई टू से पाई के लिए, उसमें मुझे अवकलज का मान क्या प्राप्त हुआ है, ऋणात्मक। तो इसका अर्थ हो गया so function is strictly decreasing, यानी ये निरंतर कैसा फंक्शन है, निरंतर ह्रासमान, जबकि यहाँ पर क्या होता है, निरंतर वर्धमान। दो चीज़ों का ध्यान देना है कि ओपन इंटरवल में आपके पास अवकलज जो है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव। अगर वो पॉजिटिव प्राप्त हो रहा है तो वो निरंतर वर्धमान, और अगर वो ऋणात्मक प्राप्त हो रहा है यानी नेगेटिव प्राप्त हो रहा है क्या कह रहा है, निरंतर ह्रासमान। ध्यान दीजिए, नेगेटिव और पॉजिटिव होने के लिए है, जीरो होने के लिए नहीं है आपके पास कंडीशन। तो जीरो होने का यूज़ हम करेंगे आपके पास आगे, जहाँ पर आपके पास क्या होगा कि आपके पास वो जहाँ पर वो शून्य हो रहा होगा उसके आधार पर हम अंतरालों का विघटन करने वाले हैं, यानी तोड़ने वाले अंतरालों को, वो किस प्रकार से होगा क्वेश्चनों के दौरान आपके पास होगा। ठीक, तो आगे देखिए प्रश्न में, तो जो मैंने आपको एग्जाम्पल अभी कराया उसमें देखिए आपके पास मुझे फंक्शन साइन एक्स के बारे में पता चला कि प्रत्येक एक्स जो कि जीरो से पाई बाई टू के लिए बीच आप एक्स लोगे तो उसमें क्या प्राप्त होता है, कॉस। इसका जो अवकलज था वो क्योंकि धनात्मक आ रहा था तो इसलिए फंक्शन क्या कहलाएगा, स्ट्रिक्टली Increasing. और ऐसे ही पाई बाई टू से पाई के लिए क्या होता है, स्ट्रिक्टली Decreasing. अच्छा, अब अगर मैं कहूँ कि अगर देखो कंडीशन हो जाए कि मैंने एक स्पेशल केस ले लिया कि if x belongs to क्या हो जाए, जीरो से पाई हो जाए। अब थोड़ा सा ध्यान देना, जीरो से पाई के लिए आपके पास कहा जाए आपके पास कि जीरो से पाई के लिए आपको चेक करना है, तो देखो जीरो से पाई पे जब मैं एफ डैश एक्स निकाल रहा था तो एफ डैश एक्स का मान मिल रहा था कॉस एक्स, और कॉस एक्स की वैल्यू आपके पास जीरो से पाई के बीच में देखो at x equal to pi by two cos x equal to क्या होता है, जीरो। अब ये आपको मालूम है, हमने टेंथ में भी पढ़ा था आपके पास कि 90 डिग्री के कोण के लिए कॉस एक्स का मान क्या होता है, जीरो। तो जीरो है ना तो नेगेटिव ना तो पॉजिटिव, तो हम क्या करेंगे इस जीरो के सापेक्ष इस अंतराल को, ये जो आई आपके पास है इसको, ये जो आपके पास अभी तक दो भागों में बांटा था, जीरो से पाई बाई टू और पाई बाई टू से पाई। इसको हम क्या करेंगे, दो भागों में बांट देंगे इस पाई बाई टू के सापेक्ष, जो एक्स का मान पाई बाई टू जिसके लिए कॉस एक्स। देखो हमको मालूम है कॉस एक्स के ऋणात्मक व धनात्मक होने पर निर्भर करेगा फंक्शन आपके पास निरंतर वर्धमान है या निरंतर ह्रासमान। पर अगर ये मैं दोनों अंतरालों को जोड़ देता, मैंने कहा जीरो से पाई, अभी था जीरो से पाई बाई टू, फिर पाई बाई टू से पाई, अगर मैं कहता जीरो से पाई पे चेक कीजिए तो एक ऐसा बिंदु था जहाँ पर कॉस एक्स का मान जीरो, यानी हम कह सकते हैं कि f dash x equal to zero हो रहा है। कब हो रहा है ऐसा? एक्स बराबर पाई बाई टू, यानी एक्स बराबर पाई बाई टू में पता नहीं लगा सकता हूँ कि ये फंक्शन धनात्मक है या ऋणात्मक, क्योंकि आपको चाहिए क्या था कि अगर मैंने इसमें चेक करना है कि ये निरंतर वर्धमान है निरंतर ह्रासमान है, तो मुझे चेक करना पड़ेगा कि इनके बीच का प्रत्येक मान के लिए अवकलज या तो पॉजिटिव हो जाए या नेगेटिव। पर एक बिंदु ऐसा है जहाँ पर वो पॉजिटिव भी नहीं है और नेगेटिव भी नहीं है, तो इस बिंदु के सापेक्ष हम इस एक्स जो आपके पास ये अंतराल था जीरो से पाई, उसको तोड़ देंगे। जीरो से पाई बाई टू एक अंतराल तो ये हो जाएगा और दूसरा अंतराल हो जाएगा pi by two to pi. अब ये दो अंतरालों में टूट गया है। अब इसमें तो आपने चेक कर लिया है कि इसमें क्या था, एफ डैश एक्स पॉजिटिव, और इसमें आपने क्या चेक किया, एफ डैश एक्स क्या है, नेगेटिव। यानी यहाँ आपके पास था स्ट्रिक्टली Increasing फंक्शन और यहाँ पर था स्ट्रिक्टली Decreasing फंक्शन। तो अगर मैं बात करूँ पूरे अंतराल की जीरो से पाई में, तो एक तो जीरो से पाई बाई टू तक तो वो Increasing है और फिर क्या हो जा रहा है, Decreasing हो जा रहा है। यानी इस पूरे अंतराल जीरो से पाई में वो वर्धमान भी है और ह्रासमान भी दिख रहा है। जीरो से पाई बाई टू तक तो ये वर्धमान था और पाई बाई टू से आपके पास जो है वो क्या है, ह्रासमान फॉर्म। जैसे आप चाहे इसको वक्र भी बना सकते हो, वक्र बनाए देखो मैंने आपके पास साइन एक्स क्योंकि फंक्शन है, तो देखो जीरो से पाई बाई टू और यहाँ वैल्यू होती है वन, तो जीरो से पाई बाई टू तो क्या पड़ेगा, ये लगातार बढ़ने वाली वैल्यू आपके पास, ये हो गया जीरो, ये हो गया पाई बाई टू। तो देखो ये आपके पास वन था वाई इक्वल टू, ठीक। तो एक्स का मान अगर जीरो से पाई बाई टू तक है तो ये लगातार बढ़ने वाला वक्र। फिर उसके पश्चात अगर मैं कहूँ फिर पाई बाई टू से पाई तक, तो इसकी वैल्यू धीरे धीरे क्या होती है, कम होती जाती है। ये इस प्रकार से इसका वक्र कुछ इस प्रकार का बनता है। तो देखिए इस वैल्यू पर जो पाई बाई टू है उस पर जो मान मिल रहा था वो जीरो प्राप्त हो रहा था, उससे पहले तो ये Increasing है, Increasing, और उसके बाद क्या हो गया, Decreasing, ये आपके पास है। तो यानी जीरो, ये जो जहाँ पर जीरो हो रहा था वो पॉइंट था एक्स बराबर पाई बाई टू, तो ये एक ऐसा बिंदु है जिस पर वो ना तो पॉजिटिव है ना ही नेगेटिव है, मतलब ना तो वर्धमान है ना ही ह्रासमान। तो जीरो से पाई को अगर मैं इन दोनों अंतरालों को जोड़ के मैंने कहा जीरो से पाई में चेक कीजिए, तो जीरो से पाई में मैंने देखा कि ये जीरो से पाई बाई टू तो बढ़ रहा था और जीरो से pi by pi by two से पाई के लिए क्या होने लगा, घटने लगा। तो इस केस में आपके पास ये फंक्शन कहलाएगा f x, function f x is Neither increasing and nor decreasing, neither increasing nor decreasing. अब ध्यान देना ये किसके लिए है, for x belongs to zero to pi के लिए। जब मैंने दोनों अंतरालों को एक साथ मिक्स कर दिया तो इस टाइम पर केस थोड़ा सा आपके पास, क्योंकि ये दोनों प्रकार का नेचर दर्शा रहा है, बढ़ भी रहा है और घट भी रहा है, तो ये आपके पास कहलाएगा neither increasing and nor decreasing. आपके पास ना तो ये वर्धमान होगा और ना ही ह्रासमान होगा। पर मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट और बताया कि जिस बिंदु पर अवकलन शून्य होगा उस पर आप ये नहीं कह पाओगे कि वो फंक्शन वर्धमान है या ह्रासमान है, तो इसका ध्यान देना। और ये बिंदु आगे बहुत इंपॉर्टेंट हो रहा है जिस पर अवकलज का मान शून्य हुआ है। जब हम अगला टॉपिक पढ़ेंगे तो हम उसमें ऐसे ही बिंदु ज्ञात करेंगे जहाँ पर वो वर्धमान वो ह्रासमान होने वाले हैं। वो आपके पास आगे जाके उच्चतम निम्नतम के बिंदु कहलाते हैं, वो अगला नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास, ठीक। तो आपको मैंने बताया अगर आपको चेक करना है फंक्शन किसी अंतराल में Increasing तो उसके लिए अवकलज क्या होना चाहिए उस अंतराल में धनात्मक, और अगर Decreasing दर्शाना है तो क्या होना चाहिए आपके पास ऋणात्मक। पर अगर किसी अंतराल में ऐसा है कि वो दोनों प्रकार का नेचर शो कर रहा है, देखो जैसे जीरो से पाई में जीरो से पाई बाई टू तक तो Increasing है, पाई बाई टू से पाई तक Decreasing है, तो उस टाइम पर फंक्शन ना तो वर्धमान और ना ही ह्रासमान कहलाएगा आपके पास, ठीक। तो ये आपके पास कॉन्सेप्ट था Increasing और Decreasing वाला आपके पास, ठीक। आगे एक एग्जांपल बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ आपके पास। अब नेक्स्ट एग्जांपल जो बता रहा हूँ आपके पास काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पास है, आपके पास देखिए फंक्शन आपके पास दिया हुआ है f x equal to four sine x upon two plus cos x minus x. ये एक फंक्शन है एक्स का और आपको दर्शाना है कि ये इस अंतराल में जब x for every x belongs to zero to pi by zero to pi by two के लिए क्या है Increasing, किस प्रकार का है, क्लोज्ड इंटरवल है। तो क्लोज्ड इंटरवल में क्या करते हैं, Increasing या Decreasing. अगर ओपन इंटरवल होगा तो उसमें वो वर, निरंतर वर्धमान व निरंतर ह्रासमान होने वाला है, ठीक। तो सबसे पहले सॉल्यूशन देखिए आपका जो दिया हुआ फंक्शन है वो क्या है आपके पास, देखो गिवन फंक्शन is, क्योंकि मुझे मालूम है कि वर्धमान व ह्रासमान अगर चेक करना है आपको तो इसका अवकलन निकालना पड़ेगा आपको। तो पहले निकालेंगे एफ डैश एक्स। तो सबसे पहले दिया हुआ फंक्शन क्या है, दिया हुआ फंक्शन आपके पास है four sine x upon two plus cos x minus x, ये है आपके पास दिया हुआ फंक्शन। तो इसके लिए जब हम अवकलन निकालते हैं तो क्या होगा, f dash x equal to, तो पहले इस भाग का करेंगे तो ये किससे होगा आपको मालूम है, क्योंकि परिमेय फलन के रूप में यानी डिवीजन के रूप रूल लगेगा इस पर, तो उसके अनुसार हो जाएगा टू प्लस कॉस एक्स और हमें अवकलन करना पड़ेगा फोर साइन एक्स, तो फोर तो ऐसे रहेगा, साइन का हो जाएगा कॉस एक्स, बीच में माइनस, फिर फोर साइन एक्स ऐसे ही, और जब टू का करेंगे तो टू का तो आपके पास हो गया ज़ीरो, और कॉस का करेंगे तो माइनस साइन एक्स, तो ये तो हो गया होल अपॉन डिनोमिनेटर का होता है होल स्क्वायर। फिर इधर माइनस एक्स है तो माइनस एक्स का एक्स के क्या हो जाएगा? वन। ये कुछ ऐसा रहा है। जब मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ एफ डैश एक्स को तो देखो क्या हो रहा है, ये दोनों गुणा हो जाएंगे तो हो जाएगा eight cos x plus four cos square x, ये माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, जाएगा plus four sine square x. और ये जो टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर है यहाँ आएगा तो हो जाएगा टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर एलसीएम के रूप में आ गया, और नीचे भी आ जाएगा टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर। अब देखिए ये हो रहा है eight cos x plus four, इसमें मैं अगर फोर कॉमन ले लूँ तो ये हो जाएगा four cos square x plus sine square x. अब इसका स्क्वायर भी खोल देते हैं। अब इसने होना सबने पॉजिटिव पर नेगेटिव के कारण सारे नेगेटिव हो जाएगा four minus cos square x और minus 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 four cos x whole upon two plus cos x का होल स्क्वायर। अब जरा सिंप्लीफाई करेंगे तो देखो क्या होगा, ये eight cos x minus four x cos x तो क्या हो जाएगा फोर कॉस एक्स। इसको जब सिंप्लीफाई करो तो ये हो रहा है वन और फोर इंटू वन मतलब फोर और फोर माइनस फोर कितना हो गया जीरो, और क्या बच गया केवल minus cos square x upon two plus cos x का होल स्क्वायर। तो आपके पास एफ डैश एक्स क्या प्राप्त हो रहा है, देखो इसमें आ रहा है आपके पास कॉमन कॉस एक्स कॉमन आपके पास आ रहा है four minus cos x upon two plus cos x का होल स्क्वायर। तो ये मुझे प्राप्त हुआ दिए हुए फंक्शन के लिए उसका अवकलज आपके पास, ठीक। तो मुझे ये प्राप्त हो गया, ये माइनस वन यहाँ पर बस का अवकलज, ठीक। तो दिया हुआ फंक्शन ये था, मैंने उसका अवकलज ज्ञात कर लिया। अब हमको देखना पड़ेगा कि ये जो अवकलज आपने निकाला है वो इस x के लिए जो इस अंतराल से ले जा रहे हैं उनके लिए पॉजिटिव आता है या नेगेटिव आता है। तो देखो किस प्रकार से करेंगे आपके पास। तो दिए हुए फंक्शन के लिए हमने अवकलज ज्ञात किया तो ये आपके पास। अब ये नेगेटिव होगा ये पॉजिटिव होगा डिपेंड करता है इन क्वांटिटीज़ पे। देखो एक बार, देखो as four minus cos x की वैल्यू हमें से क्या होगी, जीरो से अधिक मतलब धनात्मक। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कॉस एक्स का मान क्या होता है, माइनस वन से वन के बीच होता है, और अब फोर में से उसको माइनस करेंगे तो चाहे आप माइनस वन मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कोई भी ले लो तो ये हमें से क्या होगा पॉजिटिव, ठीक। For every x belongs to zero to pi by two, ये क्योंकि अवकलज है तो अवकलज में ओपन इंटरवल किसी भी एक्स के लिए आपके पास ये करने वाला हमेशा पॉजिटिव होने वाला। इसके अलावा टू प्लस कॉस एक्स की वैल्यू, या आप तो ऐसा ना हटा के कह सकते हो कि प्रत्येक एक्स के लिए, प्रत्येक एक्स के लिए ये हमेशा पॉजिटिव ही होने वाला है। क्यों? क्योंकि जो कॉस एक्स का मान होगा वो चार से क्या होगा, हमेशा छोटा ही होने वाला है, तो उस चार में से घटा भी देंगे तो बस कॉस एक्स का मान तो हमेशा क्या मिलेगा, पॉजिटिव अंक मिलने वाला है। और ये क्या है, होल स्क्वायर है, और ये तो हमेशा क्या होता है आपके पास जीरो है जीरो, ये जीरो के बराबर भी नहीं होगा, अधिक ही आने वाला आपके पास, ठीक है। और ये भी आपके पास अब ये टू प्लस कॉस एक्स है और उसका स्क्वायर कर दिया जाएगा तो हमेशा वो क्या आएगा, पॉजिटिव ही मिलने वाला है ये हमेशा आपके पास। तो ये भी आपके पास प्रत्येक एक्स के लिए, आप एक्स का मान कहीं से भी ले लीजिए, प्रत्येक के लिए क्या होगा ये, तो क्योंकि मुझे मालूम है कि इसने भी पॉजिटिव होना है, इसने भी पॉजिटिव होना है, तो इसका सीधा सीधा अर्थ है f dash x is positive और नेगेटिव डिपेंड्स ऑन डिपेंड्स ऑन केवल कॉस एक्स। जो इसमें ये कॉस एक्स नहीं है, इस पे डिपेंड करता है कि आपके पास एफ डैश एक्स ने पॉजिटिव होना है या नेगेटिव, क्योंकि मुझे मालूम है कि फोर कॉस एक्स भी पॉजिटिव है और टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर भी क्या है, पॉजिटिव है। तो एफ डैश एक्स पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा वो किस पे डिपेंड कर रहा है, केवल कॉस एक्स पर। तो और आपके पास ये भी मालूम है आपको also cos x is positive for every x belongs to zero to pi by two, क्योंकि दिया हुआ फंक्शन के लिए वो ओपन इंटरवल, क्लोज इंटरवल है, पर अवकलज के लिए हमेशा क्या लेते हैं, ओपन इंटरवल। तो देखो आपको मालूम है कॉस एक्स का मान क्या होता है, हमेशा धनात्मक होता है प्रत्येक एक्स जो कि जीरो से पाई बाई टू। तो पहले चतुर्थांश में से आप कोई भी एक्स का मान लीजिए, आपके पास सारे त्रिकोणमितीय अनुपात क्या होता है, हमेशा पॉजिटिव। तो देखो मुझे प्राप्त क्या हुआ, मुझे प्राप्त हुआ एफ डैश एक्स में जो कॉस एक्स है ये भी पॉजिटिव है, फोर माइनस कॉस एक्स भी पॉजिटिव है और टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर भी क्या है, पॉजिटिव। यानी ये पूरी की पूरी क्वांटिटी क्या है, positive for every x belongs to zero to pi by two, क्योंकि ये तो हमेशा पॉजिटिव आएगा, एक्स का कोई भी मान ले लो, और ये भी क्या आएगा हमेशा एक्स, ये भी क्या होगा हमेशा पॉजिटिव होगा एक्स के प्रत्येक मान के लिए। पर ये पूरी क्वांटिटी पॉजिटिव नेगेटिव को डिपेंड करता है कॉस एक्स पर, और कॉस एक्स इस अंतराल के लिए क्या होता है हमेशा पॉजिटिव। अगर ये अंतराल पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू के बीच का दिया होता तो वहाँ कॉस एक्स क्या होता है नेगेटिव, तो पूरी क्वांटिटी क्या होती है नेगेटिव, यानी ह्रासमान फंक्शन हो जाता है। पर यहाँ पर क्या है कि आपने क्या पता लगाया कि एफ डैश एक्स क्या है कि जो ये वैल्यू प्राप्त हो रही है ये हमेशा क्या है पॉजिटिव प्राप्त हो रही है इस अंतराल के लिए, तो hence f x is increasing in interval zero to pi by two. तो ये फंक्शन जो दिया हुआ था वो क्या होगा, एक वर्धमान फलन होगा। अब थोड़ा सा अंतरालों का अंतर है, क्लोज इंटरवल है तो केवल Increasing या Decreasing होगा, और ओपन इंटरवल होगा तो क्या होगा, निरंतर वर्धमान और निरंतर ह्रासमान होने वाला। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आपके पास है, एक्सरसाइज में भी शायद क्वेश्चन आपके पास है, देख लेना आपके पास। ठीक, तो ये आपके पास दो चार चीज़ों का ध्यान देना है कि भाई मैं इसको जब कर रहा हूँ तो मैंने ये क्वांटिटी आई अवकलज, तो मुझे देखना है कि ये पॉजिटिव है नेगेटिव। अब मुझे मालूम है इसमें जो तीन ये क्वांटिटी हैं उनमें ये तो हमेशा पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव होता है, तो यानी ये अवकलज पॉजिटिव या नेगेटिव को डिपेंड करता है केवल कॉस एक्स पर, और कॉस एक्स मुझे मालूम है प्रत्येक एक्स जो कि प्रथम चतुर्थांश से लेंगे उसके लिए हमेशा कॉस एक्स क्या होता है पॉजिटिव, तो ये पूरा क्या होगा, अगर अंतराल चेंज कर दिया जाए, मैं कहता पाई बाई टू से पाई, ध्यान देना पाई बाई टू से पाई में क्योंकि कॉस एक्स का मान क्या होता है नेगेटिव, तो ये पूरी क्वान्टिटी क्या होती है नेगेटिव हो जाती है, ठीक। तो ये क्वेश्चन चेंज करके अंतराल भी चेंज किया जा सकता है आपके पास, ठीक। तो ये आपके पास था एग्जाम्पल, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आपके पास, ठीक। तो अगला एग्जाम्पल देखिए आपके पास। अब जो मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ये आपके पास जो क्वेश्चन आपके पास है, इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आपके पास आते हैं। क्वेश्चन क्या है देखिए, आपको अंतराल ज्ञात करना है, फाइंड इंटरवल वेयर फंक्शन, ये जो दिया हुआ फंक्शन है वो क्या है, स्ट्रिक्टली Increasing और स्ट्रिक्टली Decreasing है। मतलब स्ट्रिक्टली Increasing और Decreasing मतलब आपको ओपन इंटरवल ज्ञात करना है जहां ये निरंतर वर्धमान वो निरंतर ह्रासमान हो जाए, ठीक। तो देखिए मेथड क्या होगा, क्योंकि ये रियल फंक्शन है तो इसका प्रांत आर होने वाला आपके पास, ठीक। तो इसको उसी का यूज़ करने वाला। देखो तो उससे पहले देखो दिया हुआ फंक्शन क्या है, F x equal to two x square minus three x, ये दिया हुआ। अब मुझे मालूम है कि ये निरंतर वर्धमान वो निरंतर ह्रासमान होगा, उसके लिए मुझे देखना पड़ेगा कि अवकलज धनात्मक है या ऋणात्मक। अब इस चीज़ का ध्यान देना, धनात्मक है या ऋणात्मक। अब धनात्मक और ऋणात्मक होने पर ही डिपेंड करने वाला आपके पास कि फंक्शन वर्धमान है या ह्रासमान। तो देखिए आपके पास सबसे पहले मैं इसका अवकलज ज्ञात कर लूँगा, तो f dash x equal to करेंगे तो फोर एक्स माइनस थ्री, तो ये इसका अवकलज प्राप्त हुआ। अब ये पॉजिटिव है या नेगेटिव, अब पर है किसमें वो देखना पड़ेगा। अब मुझे मालूम है कि ये धनात्मक और ऋणात्मक के लिए हमें पता लगाने वाला है आपके पास, तो हम सबसे पहले ऐसा पॉइंट ज्ञात करेंगे जहां पर अवकलज क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ध्यान देना आपके पास सबसे पहले, क्योंकि मुझे अवकलज का मान चेक करना है कि वो नेगेटिव है या पॉजिटिव, वो डिपेंड करता है आपके पास कि सबसे पहले हम देखेंगे कि इस फंक्शन की वैल्यू यानी इसके अवकलज का जो मान मिला ना इस फंक्शन के लिए अवकलज, ये नेगेटिव होगा जहाँ पर, तो उसके लिए तो हम कहते हैं निरंतर वर्धमान, वही नेगेटिव के लिए ह्रासमान, और अगर पॉजिटिव प्राप्त होगा तो वर्धमान। पर कुछ वैल्यूज़ पर ये शून्य भी तो हो सकता है एक्स के कुछ मानों पर भी, तो हम सबसे पहले करेंगे उन मानों को ज्ञात जहां पर अवकलज क्या हो जा रहा है, शून्य। देखिए क्या होगा, f f dash x equal to zero यानी four x minus three equal to zero, तो मुझे प्राप्त हो रहा है एक्स बराबर तीन बटे चार। ये वो मान है जिस पर मैं पता नहीं लगा पाऊंगा कि ये वर्धमान है या ह्रासमान। तो करेगा क्या आपके पास, हम इस बिंदु x बराबर तीन बटे चार के सापेक्ष इसके प्रांत को क्या करेंगे, एक बिंदु है तो दो भागों में बांट लेंगे आपके पास, ठीक है। तो देखो करेंगे क्या आपके पास, सबसे पहले मुझे सबसे पहले वो बिंदु ज्ञात किया गया है जहां पर आपके पास क्या है, x का मान शून्य हुआ था, अवकलज का मान शून्य हुआ था। तो मुझे पहले देखो ना, domain of function यानी डी एफ, जो अभी तक आर था, जिसे हम कहते हैं minus infinity to plus infinity, is divided into divided into two sub intervals. हम क्या करेंगे, इस, इसके प्रांत को दो उप अंतरालों में विभक्त करेंगे, divided into two sub interval with respect to जिस पॉइंट के सापेक्ष आपने वो शून्य प्राप्त किया है। अब देखो मुझे प्राप्त हुआ था तीन बटे चार पर अवकलज का मान शून्य है, तो यानी आपके पास हम क्या करेंगे, इसका जो प्रांत था डोमेन जो आपके पास था वो था माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, यानी क्योंकि वास्तविक वास्तविक फलन है तो उसका प्रांत भी होगा वास्तविक संख्या का समुच्चय। आपको क्योंकि मुझे मालूम है कि अवकलज इस बिंदु पर शून्य हुआ है, तो इस बिंदु के सापेक्ष दो उप अंतराल में विभक्त होगा, एज I one हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी से ये बिंदु और आई टू हो जाएगा इस बिंदु से प्लस। मान लो कि एक बिंदु और प्राप्त हो रहा है, यहाँ पर तो एक ही मिल रहा है, मैंने मैं कहा आपके पास है ना माइनस दो पर भी क्या होता है शून्य। ध्यान देना, अगर दो बिंदु प्राप्त होते हैं यहाँ पर तो हम उनको तीन अंतरालों में विभक्त करते हैं, एक बिंदु के सापेक्ष दो में। अगर यहाँ पर मान लो कि माइनस दो होता ना, तो हम लिखते हैं माइनस इन्फिनिटी से माइनस दो, फिर माइनस दो से तीन बटे चार और फिर तीन बटे चार से प्लस। कुल मिला के करना क्या है, प्रांत में से ये बिंदु हटा देना है। तो मैंने देखो यहाँ तीन बटे चार यहाँ भी शामिल नहीं किया और यहाँ भी शामिल नहीं किया, तो ये हटा दिया। अब मैं एक एक करके चेक करूँगा इन अंतरालों में कि अवकलज धनात्मक आता है या ऋणात्मक आता है, तो वो अब हमको चेक करना है आपके पास, ठीक है। तो मैंने क्या किया, आपके पास जो उसका प्रांत था आर, उसमें से इस बिंदु को हटा दिया जिस पर अवकलज क्या होता था शून्य, क्योंकि शून्य होगा अवकलज तो मैं ये पता नहीं लगा पाऊंगा कि वो वर्धमान है या ह्रासमान, तो इसलिए मैंने उन बिंदु को, उस बिंदु को हटा दिया है। अब मैंने क्या किया, इस आर को दो उप अंतरालों में विभक्त किया, माइनस इन्फिनिटी से थ्री अपॉन फोर, ये फर्स्ट इंटरवल हो गया, ओपन इंटरवल है, और दूसरा क्या है थ्री अपॉन फोर से प्लस इन्फिनिटी। अगर पॉइंट होते दो तो दो के रिस्पेक्ट में तीन इंटरवल टूटते। मान लो कि माइनस टू भी होता ना, तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू, फिर माइनस टू से तीन बटे चार, फिर तीन बटे चार से प्लस इन्फिनिटी, ठीक। तो इस प्रकार से हमने इस बिंदु को उसके प्रांत से हटा दिया, तो आपके पास ये दो अंतराल प्राप्त हो रहे हैं। अब इन दोनों अंतरालों में चेक करेंगे कि कहाँ फंक्शन वर्धमान है और कहाँ ह्रासमान। अब मुझे ज्ञात क्या करना है, अंतराल ही तो ज्ञात करना है, तो ये दो अंतराल हैं। अब देखेंगे कि किसमें वर्धमान और किसमें ह्रासमान होता है, ठीक। तो देखिए आपके पास एक एक करके करेंगे। तो पहला अंतराल है माइनस इन्फिनिटी से थ्री अपॉन फोर, इसमें हम चेक करेंगे कि इस अंतराल में फलन वर्धमान है या ह्रासमान, ठीक। तो मुझे प्राप्त हुआ है एफ डैश एक्स है, तो मैं क्या करूँगा, इस अंतराल में से कोई भी एक बिंदु ले लूँगा। तो मुझे मालूम है सबसे सरल क्या होगा इनके बीच में, क्योंकि शून्य आ रहा है, तो मैंने सीधे x equal to zero ले लिया जो कि इस अंतराल का है, minus infinity to तीन बटे चार। इस अंतराल में से मैंने एक बिंदु पे इसका मान चेक करना है, तो एफ डैश एक्स का मान चेक किया मैंने एक्स बराबर जीरो पर, मतलब एफ अवकलज का मान शून्य। ध्यान देना है कि एक पॉइंट लेना है आपको इस अंतराल में से। तो मैंने बोला सबसे सरल पॉइंट क्या हो जाएगा जीरो कैलकुलेशन के लिए, तो हो रहा है four into zero minus three यानी माइनस थ्री। तो मुझे क्या प्राप्त हुआ कि इस दोनों बिंदुओं के बीच के किसी पॉइंट, कोई भी पॉइंट आप ले लीजिए, उस पर अवकलज क्या हो रहा है शून्य। तो इसका मुझे प्राप्त हुआ f dash x is negative for every x belongs to I one. आप इस पहले अंतराल जो था आपके पास माइनस इन्फिनिटी से थ्री अपॉन फोर, इसके बीच कोई भी मान ले लीजिए एक्स का, वहाँ क्या हो रहा है अवकलज क्या हो रहा है ऋणात्मक। इसका अर्थ हो गया so f x is strictly decreasing, negative होने का मतलब क्या Decreasing इन जो पहला अंतराल I one था उसमें क्या हो रहा है वो आपके पास अवकलज क्योंकि ऋणात्मक प्राप्त हुआ है तो वो क्या कहलाएगा निरंतर ह्रासमान। इसी प्रकार for I two, I two है थ्री अपॉन फोर से प्लस इन्फिनिटी। इसके लिए भी मैंने देखा एफ डैश एक्स तो वही होगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होने वाला है। तो आपको करना क्या है, इस अंतराल में से कोई भी एक मान यहाँ रख देना है एक्स का। तो मैंने रख दिया आपके पास सीधे सीधे एक्स इक्वल टू वन, क्योंकि वन इसके बीच में आ रहा है। तो देखो एफ डैश एक्स का मान एक्स बराबर वन, यानी एफ डैश एक्स का मान निकालना है वन पर, तो ये हो रहा है four into one minus three यानी कितना रहा है प्लस वन। तो क्या ये, क्योंकि जैसे मैं यहाँ पर तो चार माइनस तीन कितना हो गया आपके पास एक, जो कि क्या आ रहा है पॉजिटिव। यही नहीं, आप ऐसे नहीं कि वन कोई भी मान रखोगे ना हमेशा क्या आएगा, ये जो अवकलज है पॉजिटिव ही आने वाला। तो आपके पास प्राप्त हो रहा है f dash x is positive, अवकलज का चिन्ह क्या प्राप्त हुआ है positive for every x belongs to I two. कोई भी मान ले लीजिए आप थ्री अपॉन फोर से प्लस इन्फिनिटी का, तो हमेशा क्या आने वाला है ये एफ डैश एक्स पॉजिटिव आने वाला है। तो ये हो गया so function f x is strictly increasing in I two. तो मैंने आपके पास वो अंतराल ज्ञात कर लिए हैं जिन पे आपके पास ये वर्धमान वो ह्रासमान आपके पास है। ठीक, अब इसको रिजल्ट लिखने का तरीका आपके पास देखिए कुछ और भी आपके पास है, टेबल बना के भी और संख्या रेखा भी हम दर्शा सकते हैं किस प्रकार से। तो देखिए आपने इस फंक्शन के लिए अवकलज ये प्राप्त किया था और हमने अंतराल भी ज्ञात कर लिया। I one में वो ह्रासमान था और इसको रिजल्ट को लिखने का तरीका आपके पास देखो किस प्रकार से टेबल बनाते हैं। यहाँ पर हो जाएंगे इंटरवल्स, ठीक, ये अंतराल आएंगे। फिर इधर आपके पास आएगा sine of f dash x, अवकलज का चिन्ह, और फिर आपके पास आएगा Nature of F x, यानी फ़ंक्शन का की प्रकृति, प्रकृति आपके पास किस प्रकार से है, वो Increasing है Decreasing, वो बताया जाए आपके पास, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पर दो ही अंतराल हैं तो मैंने दो ही आपके पास अंतराल बनाने के लिए इस प्रकार से बनाए टेबल के पास, ठीक। तो I one जिसको आप लिख सकते हो minus infinity to three upon four, ठीक, और आई टू वो आपके पास बताया हुआ है थ्री अपॉन फोर से प्लस इन्फिनिटी। अब मैंने यहाँ पर थोड़ा सा शॉर्ट में ले देखो, तो सबसे पहले देखो क्योंकि जो अंतराल I one में था उसमें चिन्ह जो था इसके हिसाब से आपके पास जो था एफ डैश एक्स का चिन्ह क्या प्राप्त हो रहा था, नेगेटिव प्राप्त हो रहा था। तो इसलिए हमने कहा आपके पास फंक्शन क्या होगा, स्ट्रिक्टली Decreasing हो जाएगा, ठीक। इसी प्रकार से इस दूसरे वाले अंतराल में अवकलज का चिन्ह क्या अर्थ है, पॉजिटिव, तो इसलिए आपके पास कहलाएगा स्ट्रिक्टली Increasing. तो एक इसका जो रिजल्ट लिखने का तरीका है वो इस प्रकार से भी बनाया जा सकता है। टेबल बना दिया मैंने, यहाँ पर अंतराल थोड़ा सा इसका कॉलम छोटा हो गया तो इसलिए मैंने थोड़ा ऐसा लिखा है, आप समझ जाओगे माइनस इन्फिनिटी से थ्री अपॉन फोर तक और थ्री अपॉन फोर से इन्फिनिटी तक, ठीक। तो एक तरीका तो ये है। जो दूसरा तरीका आपके पास है रिजल्ट को लिखने के लिए, तो ये रिजल्ट आपके पास, वो आपके पास संख्या रेखा वाला आपने पढ़ा, आपके पास देखो ये संख्या रेखा बना दी मैंने माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। अब मुझे मालूम है क्योंकि बिंदु जो तीन बटे चार था वो इसमें शामिल नहीं था, तो हम एक हॉलो आपके पास इस प्रकार से सर्किल बनाएंगे और यहाँ लिख दिया जाएगा तीन बटे चार। अब इस तरह मैंने एक डार्क भाग कर दिया ये ग्रीन से, ये जो डार्क भाग है यहाँ पर आपके पास मैं नेचर लिखूंगा, पहले आप साइन लिखूंगा ऊपर से, एफ डैश एक्स का चिन्ह ऋणात्मक और यहाँ क्या था एफ डैश एक्स का चिन्ह धनात्मक। अब जो मैंने शेड नहीं, जो डार्क नहीं किया है वो इधर की तरफ है। एक्स का मान जब तीन बटे चार से अधिक था तो अवकलज का मान क्या था पॉजिटिव, और इसके नीचे क्या था नेगेटिव। तो ये आपके पास उसका आपके पास चिन्ह को निरूपित कर रहा है। अब नेचर लिखना है तो नेचर मैंने नीचे लिख दिया, यहाँ पर कहलाएगा आपके पास फंक्शन स्ट्रिक्टली Decreasing और इसमें कहलाएगा स्ट्रिक्टली Increasing. तो ये भी आपके पास रिजल्ट को निरूपित करने का तरीका है। तो सिंपल से क्वेश्चन आपके पास आएंगे। एक तो मैंने बता दिया कि एक में किसी में अंतराल दे दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा कि दर्शाइए इसमें निरंतर वर्धमान ह्रासमान जो भी है वो चेक करना होगा। फिर दूसरा टाइप का क्वेश्चन आपके पास जो मैंने अभी बताया ये आपके पास होगा कि आपको अंतराल खुद ज्ञात करने हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले अवकलज ज्ञात करेंगे और उन बिंदुओं पर को निकालेंगे जिन पर अवकलज का मान क्या हुआ है, शून्य हुआ है, और उस बिंदु के सापेक्ष करेंगे हम उसके प्रांत को विभक्त करेंगे। अगर एक बिंदु है तो दो अंतरालों में टूटेगा, दो बिंदु होंगे तो तीन अंतरालों में, और अगर तीन बिंदु कहीं प्राप्त होते हैं तो कितने अंतरालों में, चार अंतरालों में टूटने वाला है, ठीक। तो ये था आपके पास कुछ एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताया Increasing और Decreasing फंक्शन पर से संबंधित। और जो नेक्स्ट वीडियो हम करने वाले हैं आपके पास इसके बाद, वो आपको उसमें हम करेंगे आपके पास इस एक्सरसाइज के, जो एक्सरसाइज आपके पास किताब में 6.2 है उसके कुछ क्वेश्चन आपके पास, ठीक। तो एक बार दोबारा इसको जो थ्योरी है उसको पढ़ें, और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है जहाँ पर अवकलज शून्य हुआ है, क्योंकि केवल यो यहीं पर नहीं, जो नेक्स्ट टॉपिक आपके पास है मैक्सिमम और मिनिमम, उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इन्हीं बिंदुओं पर क्या मिलेगा, उच्चतम अथवा निम्नतम प्राप्त होने वाला है, ठीक। तो वो आपके पास कैसे होगा वो तो उस टाइम पर बता दिया जाएगा, पर आपको इस टाइम पर ध्यान देना है कि अवकलज का चिन्ह जिस अंतराल में पॉजिटिव हो जाए वहाँ वर्धमान, और जहाँ नेगेटिव हो जाए वहाँ क्या करेगा, ह्रासमान, ठीक। और रिजल्ट को निरूपित करने के लिए मैंने आपके पास दो तरीके बताए, एक टेबल मेथड से और एक आपके पास स्ट्रेट लाइन, जो आपके पास संख्या रेखा बनती है उस पर आपके पास नंबर लाइन पे आपके पास, ठीक। तो मैंने अंतर करने के लिए क्या करना है, ये डार्क कर दिया गया आपके पास, ठीक। तो ये Decreasing वाले बता रहा है और ये जो बाकी है वो क्या है, Increasing वाले को। तो इसको एक बार दोबारा पढ़ें आपके पास, और नेक्स्ट वीडियो में हम आपके पास एक्सरसाइज 6.2 के क्वेश्चंस करेंगे आपके पास, ठीक। ओके।